Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Hydraulic systems में फ्रेंड्स आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं difference between rod seal and wiper seal. तो इस वीडियो में हम जानेंगे Rod Seal और Wiper seal के बीच में क्या डिफरेंस होता है, और जो हम आज डिफरेंस करेंगे फ्रेंड वो केवल एक पॉइंट के ऊपर डिफरेंस करेंगे, that is number size. किसके आधार पर डिफरेंस करेंगे हम? नंबर जो लिखा होता है सीलों के ऊपर, उनको कैसे हम डिफरेंशिएट करते हैं Rod Seal के लिए और Wiper seal के। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं फ्रेंड, ये मेरे पास एक Rod Seal है जिसको हम ग्लैंड सील ही बोलते हैं, और इसका अगर मैं रियल नेम बताऊं तो इसको हम बोलेंगे ये यू बना हुआ है तो यू कप सील। सिमिलरली ये मेरे पास एक Wiper seal है फ्रेंड, इसके ऊपर तो मैंने एक सेपरेट पूरा वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड कर दिया है, जिसमें डिटेल में मैंने बताया था कि Wiper seal कहाँ यूज़ करते हैं, प्रैक्टिकली एप्लीकेशंस क्या हैं, और इसको हम और काफ़ी चीज़ मैंने इसके बारे में बताई थी। डिस्क्रिप्शन आप जाके उसे चेक कर सकते हो। आज हम जानेंगे इन दोनों सील के ऊपर एक नंबर लिखा होता है, जैसे पास से दिखाता हूं मैं, ये नंबर लिखा हुआ है Rod Seal के ऊपर। सिमिलरली Wiper seal के ऊपर भी एक नंबर लिखा होता है, यहाँ लिखा हुआ है। तो इनको हम कैसे इंटरप्रीट करते हैं, या फिर अगर कई बार ये नंबर अगर नहीं दिखता है हमें, आपने सील निकाली, डैमेज हो चुकी है, नंबर घिस चुका है, तो आप किस तरह से पता करेंगे क्या साइज है इसका। चलिए फ्रेंड, जैसे मैं सबसे पहले Rod Seal का बताता हूँ। इसके ऊपर नंबर लिखा हुआ है, यही नंबर हम ले रहे हैं, साठ पिछहत्तर बारह, साठ क्रॉस पिछहत्तर क्रॉस बारह, ये नंबर लिखा हुआ है Rod Seal के ऊपर। तो इसमें फ्रेंड हमेशा ध्यान रखना है, जो सबसे पहला पॉइंट होता है जैसे सिक्सटी, ये आपका आईडी होता है Rod Seal की। उसका जो पिछहत्तर लिखा हुआ है ये आपका ओडी होती है, और ये होता है आपका थिकनेस। थिकनेस ये हम किसकी बात कर रहे हैं, Rod Seal की। तो चलिए मैं आप, आपको बताता हूं आईडी क्या होगी। जैसे Rod Seal है, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक आपकी आईडी होगी Rod Seal की। इसको आप वर्नियर से, या फिर अगर आपके पास वर्नियर नहीं है तो पेपर के ऊपर आप दो पॉइंट लगा के मेजर कर सकते हैं। ओडी क्या होगी फ्रेंड, ये वाला पॉइंट Rod Seal का जो पिछहत्तर है। और थिकनेस फ्रेंड, कई लोग थिकनेस में गलती कर देते हैं, इसको मेजर करनी रखते हैं, नहीं, थिकनेस होगी आपकी ये जो बारह बता रहा है, इसके ऊपर मैं पेन से निशान लगा देता हूँ, ये आपकी थिकनेस है, ठीक है ना। अगर कई बार ये मिट जाती है, आप पता कैसे लगाओगे, ये लिखा ही नहीं है, अभी तो हमने समझ लिया आईडी ओडी क्या है, तो आप ये नाप लीजिए। मान लो अगर आपने आईडी नापी पचपन आई तो पचपन आईडी होगी पहले क्रॉस, फिर ये आया आपका सत्तर ओडी। थिकनेस आपने नापा वर्नियर से, थिकनेस आई आपकी आठ, तो Rod Seal का साइज हो गया पचपन सत्तर आठ। अब हम बात करते हैं Wiper seal. <clears throat> तो Wiper seal के लिए मैंने इसका एक स्केच बना के रखा हुआ है जल्दी समझाने के लिए। इसमें भी जैसे नंबर क्या लिखा होगा, चलिए मैं इस नंबर को लिख देता हूं जहां पे लिखा हुआ है इस जगह पे।
पिछहत्तर पिचासी फाइव बाई एट, इस तरह से नंबर लिखा हुआ है फ्रेंड। तो इसमें सेम है, पिछहत्तर आपका आईडी होगा, पिचासी आपका ओडी होता है। जैसे इसका अगर स्केच लूंगा तो यहां से यहां तक ये अंदर का हिस्सा ये आईडी हो गया और पूरा इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक आपका ओडी होगा। लेकिन उसमें थिकनेस केवल एक पॉइंट में दी थी, इसमें डिवाइड करके दी हुई है। ये डिवाइड नहीं है फ्रेंड, ये क्या दिखा रहा है, जो फाइव है ये थिकनेस है स्टेप साइज की और एच ओवरऑल हाइट है। एच क्या होगा, यहां से लेके यहां तक पूरा, ये पूरा यहां से लेके यहां तक जो आठ है। और टी क्या दिखा रहा है फ्रेंड, केवल ये हिस्सा स्टेप साइज, ये मैंने कलर कर दिया इतना हिस्सा। तो किस तरह से आप पता लिखेंगे इसे, I D O D, ये फाइव आपका टी हो गया और एट क्या हो गया आपका ओवरऑल हाइट। तो यही बेसिक डिफरेंस होता है फ्रेंड Rod Seal के अंदर, Wiper seal के अंदर। कई बार आपसे इंटरव्यू में पूछ लेते हैं या फिर अगर आपको कोई सील का ऑर्डर करना होता है Wiper seal के लिए तो इस तरह से उसका नंबर दिया जाता है कोटेशन के अंदर। ध्यान रखना फ्रेंड, फाइव बाई एट, फाइव क्या दिखा रहा है आपका स्टेप का साइज, जो ये आपकी स्टेप है इतनी, और एट क्या दिखा रहा है आपका पूरा thickness, that is H, overall height बोल दी या फिर ओवरऑल थिकनेस बोल दीजिए। तो आशा करता हूं फ्रेंड आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन आप मुझे बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Please don't forget to subscribe my channel. Thank you.